तो चलिए रुक करते हैं फर्रुखाबाद की ओर, जहां आपको बता दें कि आवारा पशुओं की आवारगी अब फर्रुखाबाद में देखने को सामने आ रही है। आपको बता दें कि एक खेत के अंदर सांड के घुसने के बाद में जब किसान द्वारा सांड को भगाया जाता है तो अचानक सांड ने किसान के ऊपर हमला बोल दिया, जिससे किसान की ऐन वक्त मौत हुई।
आवारा पशुओं की इस सरकार में हो गई है बल्ले बल्ले। देखिए, कितनी जद्दोजहद, कितनी सर्द रातों में ये किसान भाई अपनी फसल जो तैयार करते हैं सर्दियों में, इनको अपने बीवी बच्चों के साथ घर में होना चाहिए। ये लोग इतनी सर्द रातों में अपनी फसलों की सुरक्षा करते हैं, फिर इनको अपनी जान भी गंवाना पड़ती है। अब उन आवारा पशुओं को ये मार भी नहीं सकते हैं। शासन के द्वारा सख्त निर्देश होने के बावजूद अपनी जान गंवाने वाले हमारे किसान भाई, हमारे जो सफ़र करते हैं गाड़ी मूवमेंट से उनका एक्सीडेंट हो जाना, इस बारे में गवर्नमेंट की तरफ से कोई भी गाइडलाइन, कोई भी रूल, कोई भी दिशा निर्देश नहीं आते और फिर हड़ मुड़कर हम जैसे गरीब आदमियों को अपनी जान गंवाना पड़ती है। ग्राम पखना में हमारे साथ है ये भाई पखरा में हमारे साथ भाई साहब हैं, इनके एक छोटे भाई के साथ, बड़े भाई के साथ एक घटना हुई कल। तो भाई साहब क्या नाम है आपका?
जितेंद्र सिंह।
अच्छा जितेंद्र जी, ये कल सुनने सुनने में आया है, कल आपके भाई के साथ एक सांड के यहाँ मुठभेड़ हो गई, सांड ने मारा, उसकी डेथ हो गई। तो हम जरा डिटेल में चाहेंगे, क्या नाम था उसका?
उमेश कुमार।
उमेश कुमार की कितनी उम्र थी?
बयालीस साल।
बयालीस साल। उसकी शादी हो गई थी क्या?
नहीं सर।
नहीं हुई थी। तो ये किस समय की घटना है?
ये छः तारीख है सात बजे।
सात बजे, सात बजे की घटना है। तो वहाँ क्या कर रहा था ये उमेश?
ये मारने गया सांड मारने गया सर।
अच्छा, अपनी फसल को बचाने के लिए सांड को खेत से हाँकने गया था। जी, फिर क्या हुआ?
जी तो उसको डुम्मी मार मार के उसको मार दिया।
तो सांड ने उल्टा उमेश को ही मार दिया और इस तरीके से मारा कि घायल अवस्था में घर लाया गया। उसके बाद में हॉस्पिटल ले गए और वहाँ पर डॉक्टरों ने उसको मृत घोषित कर दिया।
तो
तो अब ये बताओ, कोई शासन प्रशासन की तरफ से उमेश जी आया? कोई?
कोई सर नहीं आया।
कोई नहीं। किसी ने, प्रधान ने, कोई बीडीओ ने, कोई किसी ने कोई सूंध ली है क्या?
कोई कोई नहीं आया। नहीं नहीं सर कोई नहीं आया।
कोई नहीं आया। कोई सांत्वना देने भी नहीं आया, तो आर्थिक मदद कौन करेगा? अच्छा, अब कुछ आप सरकार से कहना चाहते हैं? आपका भाई तो चला ही गया, कुछ लोगों की हो सकता जान बची जाए। आप कुछ सरकार से चाहते हैं क्या?
अब क्या चाहते हैं? सरकार चाहती आती नहीं कुछ करती सहायता।
तो सरकार से आप अपनी नाराजगी जाहिर करिए ना।
तो क्या सरकार से कहें? सरकार बताओ कोई ना देखने वाला ना निहारने वाला ना कोई इसको सांड को ले जाने वाला भैंस गाय। तो आप प्रधान प्रधान नहीं आए?
प्रधान सेक्रेटरी से कोई नहीं आया।
कोई आया नहीं।
देखिए, जब छोटा अधिकारी सांत्वना देने नहीं आ सकता तो बड़े कैसे आएंगे? ये है हाल हमारे।